So hello guys यार, welcome back once again to Crajee. मेरा नाम है Mitesh Bhardwaj and currently I am a second year undergraduate student at BITS Pilani. तो यार जैसा कि आप सबको पता है कि कल हमारा jee advanced का पेपर है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट डे है आज और कल उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो कि jee advanced के लिए क्वालिफाई किए थे jee मेंस के बाद और उन्होंने काफी अच्छे से तैयारी करी है jee advanced के लिए। अगर आपने तैयारी इतनी अच्छे से नहीं भी करी है तब भी पेपर तो आपको देना ही देना है, क्योंकि पेपर से आपको हमेशा एक्सपीरियंस ही मिलेगा, ठीक है। जैसा कि आप सबने कोटा फैक्ट्री सीजन टू का देखा ही होगा, उसका एक बहुत ही फेमस डायलॉग है कि मेहनत करके हारने वालों को लूजर्स नहीं वॉरियर्स कहा जाता है। तो अगर पे अगर आप क्वालिफाई करें और आपकी तैयारी अच्छी नहीं है तब भी पेपर तो आपको यार देना ही चाहिए, क्योंकि पेपर देने से आपको और कुछ नहीं तो काफी कुछ सीखने को मिलेगा जो कि आपके नेक्स्ट अटेम्प्ट में काम आएगा, नहीं लाइफ में आगे कभी काम आएगा। तो पेपर तो सबको देना ही देना है यार, ठीक है। अब एक मेरे पास बहुत इंपॉर्टेंट क्वेरी बच्चों की ये आ रही है, काफी सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं कि भैया जो पेपर वन है वो हो जाएगा, उसके बाद पेपर टू हो जाएगा, तो जो बीच में टू आवर्स का गैप मिलेगा उस, उसमें हमको क्या करना चाहिए, उसमें हमको क्या रिवीजन कर लेना चाहिए वापस से एक बार फॉर्मूलेज का, उसमें हमको रेस्ट करना चाहिए, उसमें हमको करना क्या चाहिए बेसिकली। तो यार वो जो दो घंटे मिलते हैं बीच में पेपर वन और पेपर टू के बीच में, पेपर वन ओवर हो जाएगा, फिर दो घंटे का ब्रेक आता है, फिर पेपर टू आता है। वो दो घंटे का ब्रेक दिया जाता है माइंड को रिफ्रेश करने के लिए। पहली बात, उन दो घंटे में कोई कुछ भी नहीं पढ़ेगा, ठीक है। मैं क्या कर रहा था कि हैंडबुक्स लेके गया था और उन दो घंटे में फॉर्मूलेज रिवाइज कर रहा था, जो कि काफी ज्यादा ब्लंडर मिस्टेक मैंने कर दी थी पेपर टू से पहले। उस टाइम पे होगा क्या कि कुछ चैप्टर्स जो आपको नहीं आते होंगे उनके फॉर्मूलेज भी आपको समझ में नहीं आ रहे होंगे, तो उस टाइम पे काफी ज्यादा डिप्रेसिंग स्टेट आ जाती है और पेपर टू पे उसका काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ रहा होता है यार, ठीक है। तो हमको उन दो घंटे के अंदर क्या करना है, हमको उन दो घंटे के अंदर बिल्कुल ग्लूकोज रिच डाइट लेनी है, जिससे कि होगा कि हमारा जो ब्रेन है वो अच्छे से फंक्शन कर पाएगा यार, ठीक है। तो आपको उन दो घंटे में रिफ्रेशमेंट लेना है। तो आप, आप पेपर वन देकर आए, उसके बाद पेपर टू से पहले जो दो घंटे का ब्रेक है उन दो घंटे में आपको ऐसे किसी भी आदमी के पास नहीं बैठना है जो आपसे ये पूछे कि भैया पेपर कैसा हुआ, ठीक है। इवन आपको पेरेंट्स को भी यही समझा देना है कि जैसा भी पेपर हुआ पेपर टू के बाद आराम से बैठ के डिस्कस करेंगे, अभी पेपर वन के बाद कुछ मत पूछो कि पेपर वन कैसा हुआ। पेपर वन कैसा भी हुआ किसी भी हालत में उसका इंपैक्ट पेपर टू पर नहीं आना चाहिए, बेसिकली सीधी सी बात यह है, ठीक है। तो पेपर वन के बाद दो घंटे के ब्रेक में हमको पेपर वन को बिल्कुल भूल जाना है, अच्छा हुआ बुरा हुआ बेकार हुआ जैसा भी हुआ वो हो गया। अब हमको फुल्ली पेपर टू पे कॉन्सेंट्रेट करना है। उसके लिए हमको वापस से अपने ब्रेन को री एनर्जाइज करना पड़ेगा, जिसके लिए हमको कुछ चॉकलेट्स ले जा सकते हैं, चॉकलेट्स खा सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक पी सकते हैं, जूस पी सकते हैं, ऐसी कोई चीज जो आपको इंस्टेंट एनर्जी दे, ठीक है। बनानास खा सकते हैं, एप्पल खा सकते हैं, जो इंस्टेंट आपको एनर्जी का सोर्स प्रोवाइड करेगा, ठीक है। बेसिकली मैं मैं मेरे टाइम पे मैं चॉकलेट्स लेके गया था। Chocolates are the good source of glucose और चॉकलेट्स को मेटाबोलाइज होने में पच्चीस से तीस मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं लगता, तो आपको इंस्टेंट एनर्जी दे देता है। बनानास हो गए, जूस हो गए, ये सब चीजें आप ले सकते हैं। उसके बाद भी अगर आपके पास टाइम बचता है तो आपको फुल्ली जहां भी आप अपनी गाड़ी की सीट में, किसी पेड़ के नीचे, ठीक है, या फिर बाइक पे, जिस भी जिस भी जगह पे आप है वहां पे आपको आंख बंद करके हल्का सा एक बार थोड़ा सा अपने ब्रेन को रेस्ट देना है, हल्का सा आप आईज भी क्लोज कर लेंगे दस मिनट के लिए तो ब्रेन को काफी ज्यादा रिलैक्स रिलैक्सिंग स्टेट मिल जाएगी, जिससे आपका पेपर टू के लिए माइंड एकदम रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद पूरा अच्छे से रिफ्रेश होके ही आपको पेपर टू के अंदर जाना है, ठीक है। पेपर वन का इंपैक्ट कोई भी किसी भी हालत में पेपर टू पे नहीं आना चाहिए। आराम से पेपर टू के बाद डिस्कस करेंगे कि पेपर वन पेपर टू कैसा हुआ, ठीक है। पेरेंट्स को भी ये बोल के जाना है कि पेपर वन देकर आऊं तो, या जो भी आपके गार्जियंस जा रहे हैं पेपर वन देकर आऊं तो उसके बाद मेरे से ये नहीं पूछने का कि पेपर वन हुआ कैसा हो गया, पेपर टू के बाद डिस्कस करा जाएगा। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि नेगेटिव टॉक्स करे कि पेपर वन तो बिगड़ गया यार, कितना टफ पेपर आया था ये वो, उन सबसे आपको दूर रहना है। आपको सीधे जहां पे आपके गार्जियंस खड़े हैं पेपर वन देके वहां आना है, एनर्जी ड्रिंक्स लेनी है, थोड़ा सा रेस्ट करना है और चुपचाप पेपर टू के लिए जाना है। बिल्कुल भी डिस्कशन नहीं करना है कि पेपर वन कैसा हुआ, पेपर टू कैसा आने वाला है, ठीक है। बिल्कुल भी उस दौरान पढ़ाई नहीं करनी है, आपको वो चीजें लेनी है जो कि आपके ब्रेन को फ्रेश कर सके और जिससे आप पेपर टू के लिए वापस से रिफ्रेश होकर और पेपर टू के लिए आपका ब्रेन अच्छे से वर्क करना शुरू कर दे, ठीक है। बाकी जैसा भी पेपर होगा, हार्ड आएगा सबके लिए हार्ड आएगा, इजी आएगा सबके लिए इजी आएगा, मॉडरेट आएगा सबके लिए मॉडरेट आएगा, ठीक है। जैसा भी पेपर आएगा वो हमको कल पता चली जाएगा। लेकिन पेपर को देख के बिल्कुल भी अपना टेम्परामेंट लूज नहीं करना है, बिल्कुल भी डरना नहीं है, जो होगा अच्छे के लिए होगा। We wish you all the best from the whole Crajee Prep team, ठीक है। अगर आप JOSSA counselling हमसे लेना चाहते हैं तो एनरोल कर सकते हैं, यहाँ पे आपको दिख गया होगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म का लिंक है, वो आप फिलअप कर दीजिए, हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी। फोर फिफ्टी रुपीज फीस है जिसके अंदर फुल JOSSA counselling आपको प्रोवाइड करी जा रही है। Again best of luck from the whole Crajee Prep team for your tomorrow's advance examination, ठीक है। पूरी CRAJEE प्रेप टीम की तरफ से आप सभी को बेस्ट विशेष, सबका पेपर अच्छा होगा, बेस्ट ऑफ लक एंड सबको मचा के आना है। Have a nice day, bye bye, take care.